Hello and welcome to my channel Chemistry Central. Last video में हमने कुछ मॉलिक्यूल्स के point ग्रुप्स निकालना सीखा था, जो कि बिलोंग करते थे C N B point group से, जैसे कि C two B and C three B point group. आज हम कुछ और मॉलिक्यूल्स डिस्कस करेंगे जो कि बिलोंग करते हैं D N H point group से। सबसे पहला एग्जाम्पल है Boron trifluoride. आइए इसके symmetry एलिमेंट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आइडेंटिटी। जैसा कि पिछली वीडियोस में हमने डिस्कस किया था, आइडेंटिटी एक 360 डिग्री रोटेशन होती है। सो आइडेंटिटी हर एक मॉलिक्यूल में प्रेजेंट होती है, इसलिए हम यहाँ पे इसे रिप्रेजेंट करते हैं ई से। अगर हम बात करें एक्सिस ऑफ सिमेट्री की, तो Boron trifluoride एक प्लेनर मॉलिक्यूल है जिसके बॉन्ड्स के बीच में 120 डिग्री का एंगल होता है। सो अगर हम एक एक्सिस लें perpendicular to the plane of the molecule, हम इस मॉलिक्यूल को 120 डिग्री से रोटेट कर सकते हैं, जिससे हमें इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर मिलता है। क्योंकि यहाँ पे एंगल ऑफ रोटेशन जो है 120 डिग्री है, सो हम ये कह सकते हैं कि ये एक सी थ्री एक्सिस है। चलिए अब फाइंड आउट करते हैं कि इसमें कितनी सी थ्री एक्सिस प्रेजेंट होती हैं। कंसीडर कीजिए कि एक फ्लोरीन मॉलिक्यूल को मैंने डिफ्रेंशिएट करने के लिए ब्लू कलर से मार्क कर दिया। इस मॉलिक्यूल को हम तीन बार रोटेट कर सकते हैं आइडेंटिटी आने तक, मतलब इसको हम तीन बार सी थ्री रोटेशन दे सकते हैं, जैसे कि C three one, C three two and C three three. Third time C three rotation देने पर हमें आइडेंटिकल स्ट्रक्चर मिल जाता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि सी थ्री थ्री जो है that is equal to identity. So हमारे पास सिर्फ दो ही सी थ्री एक्सिस इसमें प्रेजेंट होती हैं। इसके अलावा इसमें और भी एक्सिस ऑफ रोटेशन या एक्सिस ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट हो सकती हैं, जैसे कि अगर हम बोरोन एंड फ्लोरीन एटम के अलोंग एक एक्सिस लें तो उसके अलोंग इस मॉलिक्यूल को 180 डिग्री से रोटेट किया जा सकता है। सो, क्योंकि यहाँ पे 180 डिग्री से रोटेशन हो रही है, इसका मतलब ये एक सी टू एक्सिस है। सिमिलरली एक और सी टू एक्सिस यहाँ पे बोरोन और फ्लोरीन बॉन्ड के थ्रू प्रेजेंट हो सकती है। वैसे ही एक और एक्सिस यहाँ पे तीसरे बोरोन और फ्लोरीन बॉन्ड के अलोंग प्रेजेंट होगी। सो ओवरऑल यहाँ पे तीन सी टू एक्सिस हैं जिनको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं थ्री सी टू से। ये तीनों सी टू एक्सिस यहाँ पे परपेंडिकुलर होती हैं सी थ्री एक्सिस के।
चलिए अब plane of symmetry find out करते हैं। तो अगर हम एक प्लेन पास करें Boron और फ्लोरीन बॉन्ड के अलोंग, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, तो ये प्लेन इस मॉलिक्यूल को टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करेंगी, जहाँ पे एक Boron और एक फ्लोरीन एटम प्लेन के ऊपर ही रहेगा और दो फ्लोरीन एटम जो है एक दूसरे के प्लेस पे रिफ्लेक्ट होंगे। इस प्लेन को थ्री में हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे दो और प्लेन्स जो हैं प्रेजेंट होंगी, जो कि इस तरीके से दिखाई जा सकती हैं। ये तीनों प्लेन्स पैरेलल होती हैं प्रिंसिपल एक्सिस से, सो इसलिए हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे तीन वर्टिकल प्लेन्स प्रेजेंट हैं। डाईहेड्रल प्लेन इस मॉलिक्यूल में अब्सेंट होती हैं, सो उनका नंबर ज़ीरो है। अगर हॉरिजॉन्टल प्लेन की बात करें तो इस मॉलिक्यूल में एक हॉरिजॉन्टल प्लेन प्रेजेंट होती है जो कि इसकी मॉलिक्यूलर प्लेन है। अगर थ्री की बात करें तो हम इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये प्लेन तीनों फ्लोरीन एटम और मिडल Boron एटम के बीच में से पास करेंगी और सारे के सारे एटम्स को टू इक्वल हाफ में डिवाइड करेगी। So number of horizontal planes is one in this case. So total plane of symmetry यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि तीन सिग्मा we और एक सिग्मा एच। अगर इम्प्रॉपर एक्सिस ऑफ सिमेट्री की बात करें तो जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया है, इम्प्रॉपर एक्सिस निकालने के लिए पहले मॉलिक्यूल को हम रोटेशन देते हैं, उसके बाद उसमें रिफ्लेक्शन दी जाती है थ्रू ए परपेंडिकुलर प्लेन। तो अगर इस मॉलिक्यूल को हम एक सी थ्री रोटेशन देते हैं तो हमें इस तरीके से इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर मिलता है। और इस स्ट्रक्चर को अगर हम रिफ्लेक्शन दे दें थ्रू अ परपेंडिकुलर प्लेन, तब भी हमें एक इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर ही मिलता है। सो हम ये कह सकते हैं कि इसमें improper axis of symmetry present होती है। एक और इम्प्रॉपर एक्सिस यहाँ पे हमें मिल सकती है अगर हम इस मॉलिक्यूल को एंटी क्लॉकवाइज 120 डिग्री रोटेट कर दें, तब भी हमें इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर ही मिलेगा। So the number of improper axis of symmetry is two. अगर हम सेंटर ऑफ सिमेट्री की बात करें तो हमें सेंटर से ऑपोजिट डायरेक्शन में सेम डिस्टेंस पे सेम एटम मिलना चाहिए, जो कि इस केस में पॉसिबल नहीं है। That means यहाँ पे सेंटर ऑफ सिमेट्री अब्सेंट होता है। सो टोटल सिमेट्री एलिमेंट्स जो इस मॉलिक्यूल में प्रेजेंट हैं वो हैं identity, two C three axis, three C two axis, three sigma V, one sigma H and two S three. क्योंकि यहाँ पे एक स्पेशल कंडीशन प्रेजेंट हो रही है जिसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं three C two perpendicular to C three axis. तो जब भी किसी मॉलिक्यूल में N C two axis perpendicular होगी सी एन एक्सिस से, उस केस में जो point group होगा उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डी से। उसके बाद हम लिखेंगे ऑर्डर ऑफ प्रिंसिपल एक्सिस, जो कि इस केस में है थ्री। एंड अगर प्लेन्स की बात करें तो यहाँ पे दो टाइप की प्लेन्स प्रेजेंट हैं, sigma V and sigma H. तो point group असाइन करते टाइम सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है हॉरिजॉन्टल प्लेन्स को।
उसके बाद डाईहेड्रल प्लेन्स को अगर मॉलिक्यूल में प्रेजेंट हों, और सबसे लोएस्ट प्रायोरिटी की जो प्लेन्स होती हैं वो होती हैं सिग्मा वी. तो क्योंकि यहाँ पे सिग्मा एच प्रेजेंट है तो point group असाइन करते टाइम यहाँ पे जो प्लेन आएगी वो है H. So point group will be D three H. आइए एक और एग्जांपल डिस्कस करते हैं जो कि है platinum tetra chloride. Platinum tetra chloride भी एक प्लेनर मॉलिक्यूल है। आइए इसके symmetry एलिमेंट फाइंड आउट करते हैं। जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया है कि आइडेंटिटी हर एक मॉलिक्यूल में प्रेजेंट होती है, तो यहाँ पे भी हम आइडेंटिटी लिख देते हैं। उसके अलावा अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन की बात करें तो अगर हम एक एक्सिस लें perpendicular to the plane of the molecule, तो हम इस मॉलिक्यूल को 90 डिग्री से रोटेट कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे एंगल ऑफ रोटेशन जो है 90 डिग्री है, that means ये एक सी फोर एक्सिस है। To find out different C four axis consider कीजिए कि एक क्लोरीन एटम को मैं रेड कलर से मार्क कर देता हूँ और इस स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता हूँ ए से। तो अगर इस मॉलिक्यूल को मैं 90 डिग्री रोटेट करूँ, मतलब एक सी फोर रोटेशन दूँ, तो after C four one we will get the structure B. After another C four rotation we will get structure C, and similarly after another C four rotation that is C four three we will get structure D, and finally after another C four rotation that is C four four we will get structure E. So अगर हम कंपेयर करें स्ट्रक्चर ए को और ई को तो ये दोनों बिल्कुल आइडेंटिकल हैं। तो सी फोर फोर जो रोटेशन है वो आइडेंटिटी प्रोड्यूस करती है, इसलिए हम इसको बोलेंगे सी फोर फोर जो है वो इक्वल है आइडेंटिटी के। अगर मैं इनिशियल स्ट्रक्चर ए को 180 डिग्री से रोटेट कर देता हूँ तो हमें डायरेक्टली स्ट्रक्चर सी मिल जाता है। सो, यहाँ पे क्योंकि 180 डिग्री की रोटेशन हो रही है, that means एक सी टू रोटेशन देने से भी हमें डायरेक्टली स्ट्रक्चर सी मिल सकता है। तो सी फोर टू जो है वो इक्वल हो जाती है सी टू रोटेशन के। इसका मतलब है कि चार सी फोर एक्सिस में से एक सी टू के इक्वलेंट है और एक आइडेंटिटी के इक्वलेंट है। तो हमारे पास सिर्फ दो सी फोर एक्सिस रह जाती हैं जो कि है सी फोर वन और C four three. C four one जो है इसको हम बोल देते हैं सी फोर पॉजिटिव, जिसका मतलब है कि इस मॉलिक्यूल को हमने एक बार 90 डिग्री रोटेट किया है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और सी फोर थ्री जो है that is equal to C four negative, मतलब एक बार 90 degree anti clockwise rotation. So overall यहाँ पे दो सी फोर एक्सिस और एक सी टू एक्सिस प्रेजेंट है जो कि परपेंडिकुलर है प्लेन ऑफ द मॉलिक्यूल से। इनके अलावा अगर हम एक्सिस लें जो कि पास करें सेंट्रल प्लेटिनम एटम और दो ऑपोजिट क्लोरीन एटम के बीच में से, तो इस एक्सिस के अलोंग भी इस मॉलिक्यूल को हम 180 डिग्री रोटेट कर सकते हैं।
एक सिमिलर एक्सिस यहाँ पे बाकी बचे हुए दोनों बॉन्ड्स के अलोंग भी प्रेजेंट होगी। ये भी एक सी टू एक्सिस होगी क्योंकि यहाँ से भी हम मॉलिक्यूल को सिर्फ 180 डिग्री रोटेट कर सकते हैं, जिससे कि हमें इक्विवेलेंट ओरिएंटेशन मिलेगी। इसके अलावा एक और एक्सिस यहाँ पे दोनों बॉन्ड के बीच में प्रेजेंट होगी, जिसको हमने ब्राउन एरो से रिप्रेजेंट किया है। इस एक्सिस के अलोंग भी हम इस मॉलिक्यूल को 180 डिग्री रोटेट कर सकते हैं। सो ये भी एक सी टू एक्सिस है। एक सिमिलर सी टू एक्सिस यहाँ पे और प्रेजेंट होगी, जिसको हम इस तरीके से शो कर सकते हैं। सो ओवरऑल यहाँ पे चार सी टू एक्सिस प्रेजेंट होती हैं, जो कि परपेंडिकुलर है हमारी principal axis that is C four axis से। अगर प्लेन्स की बात करें तो हम दो प्लेन्स ले सकते हैं यहाँ पे प्लेटिनम क्लोरीन बॉन्ड्स के अलोंग, जिनको कि आप इस थ्री डी रिप्रेजेंटेशन में देख सकते हैं। ये दोनों प्लेन्स वर्टिकल प्लेन्स हैं क्योंकि ये पैरेलल होती हैं प्रिंसिपल एक्सिस से और इनके ऊपर सारे एटम्स भी प्रेजेंट होते हैं। सो हम लिख सकते हैं कि इस मॉलिक्यूल में दो सिग्मा we भी प्रेजेंट है। इनके अलावा यहाँ पे दो सिग्मा डी भी प्रेजेंट होती हैं जो कि पास करती हैं इन बिटवीन द बॉन्ड्स, जिनको यहाँ पे ब्राउन प्लेन्स के थ्रू शो किया गया है। डाइहेड्रल प्लेन्स भी वर्टिकल प्लेन्स ही होती हैं, पर ये दो सी टू एक्सिस के बीच में से पास करती हैं और इनके ऊपर minimum number of atoms present होते हैं। So that means this molecule also contain two sigma D planes. इस मॉलिक्यूल में एक हॉरिजॉन्टल प्लेन भी प्रेजेंट होती है जो कि प्लेन ऑफ द मॉलिक्यूल ही है और हर एक एटम को वो टू इक्वल हाफ में डिवाइड करती है, जो कि यहाँ पे दिखाई गई है। अगर इम्प्रॉपर एक्सिस की बात करें तो जैसा कि हमने कहा था, इस मॉलिक्यूल में एक 90 डिग्री की रोटेशन पॉसिबल होती है प्रिंसिपल एक्सिस के थ्रू। अगर हम इस मॉलिक्यूल को एक बार 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेशन दें और उसके बाद एक परपेंडिकुलर प्लेन से रिफ्लेक्शन दें तो हमें बिल्कुल इक्वलेंट स्ट्रक्चर मिलता है। इसलिए हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे इम्प्रॉपर एक्सिस ऑफ सिमेट्री भी प्रेजेंट है। एक और एक्सिस ऑफ सिमेट्री हमें एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन के बाद भी मिलेगी। सो यहाँ पे दो एस फोर एक्सिस प्रेजेंट होती हैं। इस मॉलिक्यूल के अंदर सेंटर ऑफ सिमेट्री भी प्रेजेंट होता है क्योंकि जैसा भी यहाँ पे आपको ब्लैक एरोज के थ्रू शो किया जा रहा है, मॉलिक्यूल के सेंटर से ऑपोजिट डायरेक्शन में सेम डिस्टेंस पे सेम एटम प्रेजेंट है। सो यहाँ पे इन्वर्जन भी प्रेजेंट होता है। So these are all the symmetry elements present in platinum tetrachloride molecule या टेट्राक्लोरोप्लेटिनेट टू नेगेटिव आयन। अगर point group की बात करें तो यहाँ पे भी सेम कंडीशन प्रेजेंट है, that means N C two axis perpendicular to C N axis. So हम कह सकते हैं कि ये मॉलिक्यूल बिलोंग करता है डी point group को। ऑर्डर ऑफ रोटेशन यहाँ पे फोर है, सो सबस्क्रिप्ट फोर आएगा और जो हाईएस्ट प्रायोरिटी प्लेन है that is sigma H, so यहाँ पे हम एच लिखेंगे। इसलिए जो मॉलिक्यूल का point group होगा वो है डी फोर एच।
Let us consider another example from Dnh point group that is benzene. अगर इसमें symmetry elements की बात करें तो सबसे पहले आ जाएगा आइडेंटिटी। अगर हम एक एक्सिस लें through the centre of the molecule perpendicular to its plane, so हम इस मॉलिक्यूल को इस एक्सिस के थ्रू 60 डिग्री रोटेट कर सकते हैं एक इक्विवेलेंट ओरिएंटेशन पाने के लिए। क्योंकि यहाँ पे एंगल ऑफ रोटेशन 60 डिग्री है, इसका मतलब ये एक सी सिक्स एक्सिस है। चलिए अब फाइंड आउट करते हैं कि यहाँ पे कितनी सी सिक्स एक्सिस प्रेजेंट होती हैं। तो उसके लिए सबसे पहले एक कार्बन एटम को डिफ्रेंशिएट कर देते हैं रेड कलर से और इस ओरिएंटेशन को नाम देते हैं ए। अब इस मॉलिक्यूल में सिक्स टाइम्स रोटेशन दी जा सकती है, that is C six one जो कि प्रोड्यूस करेगी बी, सी सिक्स टू जो कि प्रोड्यूस करेगी सी, सी सिक्स थ्री जिससे हमें मिलेगा डी, सी सिक्स फोर जो कि रिप्रेजेंट करेगी structure E, C six five जिससे मिलेगा structure F and C six six जिससे हमें दोबारा से स्ट्रक्चर ए मिल जाएगा। अगर हम स्ट्रक्चर ए और सी को कंपेयर करें तो अगर स्ट्रक्चर ए को एक बार 120 डिग्री रोटेट कर दिया जाए तो हमें डायरेक्टली सी स्ट्रक्चर मिल सकता है। इसलिए जो सी सिक्स टू है इक्विवेलेंट हो जाती है सी थ्री पॉजिटिव के। सिमिलरली अगर हम ए को 120 डिग्री अगर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करें तो डायरेक्टली हमें ई स्ट्रक्चर मिल जाएगा। इसलिए हम बोल सकते हैं कि सी सिक्स फोर जो है वो इक्वल है सी थ्री नेगेटिव के। स्ट्रक्चर ए को डायरेक्टली 180 डिग्री रोटेट करने पर हमें डी स्ट्रक्चर मिल सकता है। इसलिए सी सिक्स थ्री जो है इक्वल हो जाती है सी टू के एंड सी सिक्स सिक्स जो कि आइडेंटिकल स्ट्रक्चर प्रोड्यूस करती है वो इक्वल है आइडेंटिटी के। सो, अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास सिर्फ दो ही सी सिक्स एक्सिस रहती हैं जो कि है C six one and C six five और ये प्रोड्यूस करती हैं structure B and structure F. So इसलिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि यहाँ पे two C six axis present है, two C three axis present है एंड एक सी टू एक्सिस प्रेजेंट है जो कि पैरेलल है हमारे प्रिंसिपल एक्सिस के। इनके अलावा यहाँ पे और भी एक्सिस ऑफ symmetry प्रेजेंट होती हैं, चलिए उनको डिस्कस करते हैं। अगर हम एक एक्सिस लें जो कि दो कार्बन और दो हाइड्रोजन के बीच में से पास करें तो इस एक्सिस के अलोंग हम इस मॉलिक्यूल को 180 डिग्री रोटेट कर सकते हैं। एक और एक्सिस यहाँ पे इस तरीके से प्रेजेंट हो सकती है। इसके अलावा एक एक्सिस हम ले सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से। इसके अलावा तीन और सी टू एक्सिस यहाँ पे प्रेजेंट होंगी जो कि कार्बन कार्बन के बॉन्ड के बीच में से पास करेंगी, जिनको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इस मॉलिक्यूल में सिक्स सब्सिडरी एक्सिस प्रेजेंट हैं और सारी की सारी एक्सिस परपेंडिकुलर हैं प्रिंसिपल एक्सिस से।
अगर हम प्लेन्स की बात करें तो यहाँ पे तीन वर्टिकल प्लेन प्रेजेंट होती हैं, जो कि कार्बन एंड हाइड्रोजन एटम्स के थ्रू पास करती हैं। इन प्लेन्स को हम बोलते हैं सिग्मा वी प्लेन्स, क्योंकि ये पैरेलल हैं प्रिंसिपल एक्सिस से। इसके अलावा यहाँ पे तीन और प्लेन्स प्रेजेंट होती हैं जो कि पास करती हैं in between the carbon carbon bonds, और इन प्लेन्स को हम बोलेंगे डाईहेड्रल प्लेन्स। सो यहाँ पे तीन सिग्मा डी प्लेन्स भी प्रेजेंट हैं। इनके अलावा यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल प्लेन भी प्रेजेंट होती है जो कि पास करती है थ्रू द मॉलिक्यूलर प्लेन और हर एक एटम को टू इक्वल हाफ में डिवाइड करती है। अगर इम्प्रॉपर एक्सिस की बात करें तो इस मॉलिक्यूल को 60 डिग्री प्रिंसिपल एक्सिस के थ्रू रोटेट करने के बाद इसको परपेंडिकुलर प्लेन से जो है रिफ्लेक्ट करें तो हमें बिल्कुल इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर मिलता है। उसका मतलब यहाँ पे एस सिक्स एक्सिस भी प्रेजेंट होती हैं। सिमिलरली अगर इस मॉलिक्यूल को हम 60 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज भी रोटेट करें और उसके परपेंडिकुलर प्लेन से रिफ्लेक्ट करें तब भी हमें इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर मिलेगा। इसका मतलब यहाँ पे दो एस सिक्स एक्सिस प्रेजेंट होती हैं। इस मॉलिक्यूल में एस थ्री एक्सिस भी प्रेजेंट होती हैं, जो कि हमें मिलेगी 120 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेशन के बाद और 120 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन के बाद। सो, इस मॉलिक्यूल में दो एस सिक्स एक्सिस प्रेजेंट हैं एंड दो एस थ्री एक्सिस। अगर सेंटर ऑफ सिमेट्री की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मॉलिक्यूल के सेंटर से ऑपोजिट डायरेक्शन में सेम डिस्टेंस पे सेम एटम प्रेजेंट है। दैट मीन्स इसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री भी प्रेजेंट है। So these are all the symmetry elements present in the benzene molecule. So इसका point group निकालते हैं, क्योंकि इस मॉलिक्यूल में six C two axis present हैं जो कि परपेंडिकुलर हैं प्रिंसिपल एक्सिस से। सो ये बिलोंग करेगा डी point group को। Order will be six and the highest priority plane will be H. So point group will be D six H. तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.